Hello guys, welcome to our YouTube channel study with aim. आज मैं आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आई हूं। तो देखिए, आज की इस वीडियो में हाल ही में जारी भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान द्वारा टेक्नीशियन वन की वैकेंसीज निकाली गई है, उसी के रिगार्डिंग आज की क्लास में आप सभी के लिए लेके आई हूँ। ये क्लास पूर्णतः सिलेबस के अकॉर्डिंग है, तो आप सभी लोग हमारी इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक जरूर देखिएगा। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बगल में जो बेल आइकन दिख रहा है इसे भी प्रेस कर लें ताकि हम कोई भी वीडियो डालते हैं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द पहुंच जाए। आप सभी लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। अराउंड सिक्स पॉइंट टू के यहाँ पे सब्सक्राइबर्स हो चुके हैं। सुबह दस बजे और शाम आठ बजे यहाँ पे क्विज़ का आयोजन भी कराया जाता है। इसके अलावा अदर इंपॉर्टेंट अपडेट्स, पीडीएफ्स यहीं पे शेयर की जाती हैं। लिंक आपको उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बढ़ते हैं आज की वीडियो की ओर। देखिए, लास्ट वीडियो में हमने कुछ क्वेश्चन कवर कर लिए हैं। जिन लोगों ने वो वीडियो नहीं देखी है तो हमारी YouTube channel study with aim पर विजिट करके देख सकते हैं। आज की इस वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। इस सीरीज़ का पहला क्वेश्चन है, किस वर्ष में उत्तराखंड की स्थापना हुई? देखिए, उत्तराखंड राज्य की स्थापना हुई नौ नवंबर सन दो हज़ार में। अगला क्वेश्चन है, किस प्रकार की फसलें अफ्रीका की मुख्य खाद्य फसलें हैं? अफ्रीका की मुख्य खाद्य फसलें हैं जड़युक्त फसलें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस सुंदरी को फेमिना मिस इंडिया दो हज़ार उन्नीस विजेता का ताज पहनाया? देखिए, फेमिना मिस इंडिया दो हज़ार उन्नीस विजेता का ताज पहनाया गया सुमन राव को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सत्ताईस मार्च को निम्न में से कौन सा दिवस मनाया जाता है? सत्ताईस मार्च को मनाया जाता है विश्व थिएटर दिवस। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट डाउन कीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी खेती के लिए अफगानिस्तान का हेलमंद प्रांत प्रसिद्ध है? देखिए, अफगानिस्तान का हेलमंद प्रांत प्रसिद्ध है अफीम यानी ओपियम की खेती के लिए। अगला क्वेश्चन है, वर्ष दो हज़ार उन्नीस में सुनील छेत्री किस क्षेत्र में पद्मश्री पुरस्कार मिला इन्हें? तो देखिए, सुनील छेत्री को दो हज़ार उन्नीस में पद्मश्री पुरस्कार मिला है खेल के क्षेत्र में। अगला है आपका, सेन वंश की स्थापना करने वाले कौन थे? सेन वंश की स्थापना की थी हेमंत सेन ने। अगला क्वेश्चन है, शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार किसके लिए दिया जाता है? शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार ये दिया जाता है भारतीय वैज्ञानिकों को उनके असाधारण प्रदर्शन के लिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट डाउन कीजिएगा। नेक्स्ट है आपका, इनमें से किस महापुरुष ने आर्य समाज थी आर्य समाज की स्थापना की थी? स्वामी दयानंद सरस्वती ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से किस राज्य की राजधानी देहरादून है? देहरादून राजधानी है उत्तराखंड राज्य की।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से किसने बाबर को सर ए पुल के युद्ध में पराजित किया था? तो देखिए बाबर को सर ए पुल के युद्ध में पराजित किया था शैबानी खां ने। अगला क्वेश्चन है, इनमें से सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? तो देखिए सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना की थी इनमें से गोपाल कृष्ण गोखले ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की राजधानी दिल्ली स्थित लाल बहादुर शास्त्री की समाधि का नाम क्या है? भारत की राजधानी दिल्ली में स्थित है लाल बहादुर शास्त्री की समाधि, जिसका नाम है विजय घाट। अगला देखिएगा, भारत के इतिहास में किसके शासनकाल को भारत का स्वर्णिम युग कहा जाता है? भारत के इतिहास में गुप्त साम्राज्य के शासनकाल को भारत का स्वर्णिम युग कहा जाता है। गाइस वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक कीजिए। जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वे लोग जरूर सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, गढ़वाल राज्य की स्थापना किस ईस्वी में हुई थी? गढ़वाल राज्य की स्थापना हुई थी 888 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, किस वर्ष भारतीय जनता पार्टी की स्थापना हुई थी? भारतीय जनता पार्टी की स्थापना हुई थी 6 अप्रैल 1980 ईस्वी में। अगला देखिएगा, निम्न में से कौन सा महाद्वीप विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप है? यहाँ पे मिसप्रिंट हुआ है, बड़ा होना चाहिए। देखिए तो देखिए भारत सॉरी महाद्वीप विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप है एशिया महाद्वीप, ये आपको ध्यान में रखना है। अगला देखिएगा, गूगल क्या है? गूगल है एक सर्च इंजन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुचिपुड़ी डैश का लोक नृत्य है। कुचिपुड़ी है आपके आंध्र प्रदेश राज्य का लोक नृत्य। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट डाउन कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्न में से किस खेल को पैरों से खेला जाता है? तो आपको पता है फुटबॉल खेल खेला जाता है आपके पैरों से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन सा पुरस्कार हिंदी में सराहनीय कार्य के लिए के के बिरला फाउंडेशन द्वारा दिया जाता है? तो देखिए हिंदी में सराहनीय कार्य के लिए के के बिरला फाउंडेशन द्वारा दिया जाने वाला सम्मान है व्यास सम्मान। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट डाउन कीजिएगा। अगला देखिएगा, निम्न में से कौन सा प्राचीन भारत का रॉक कट आर्किटेक्चर का सबसे शुरुआती उदाहरण है? तो देखिए भारत में रॉक कट आर्किटेक्चर का सबसे शुरुआती उदाहरण है बराबर गुफाएं। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत सिनेमा के संदर्भ में निम्न में से किस लिए सैंडलवुड शब्द का इस्तेमाल किया जाता है? सैंडलवुड शब्द का इस्तेमाल किया जाता है कन्नड़ के लिए, ये आपको ध्यान में रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला देखिएगा, वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में शाहरुख खान को किस फिल्म के लिए फिल्म फेयर सर्वश्रेष्ठ अभिनेता पुरस्कार दिया गया? शाहरुख खान को दिया गया उन्नीस सौ चौरानवे में फिल्म फेयर सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार। किस फिल्म के लिए? बाजीगर फिल्म के लिए। अगला देखिएगा, निम्न में से कौन सा बैंक मध्य प्रदेश में राज्य स्तरीय बैंकरों की समिति का संयोजक है? देखिए काफ़ी इजी क्वेश्चन है, आपको इसका आंसर कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। भोपाल में स्थित भारत भवन किसके लिए एक मिलन भूमि है? तो देखिए भोपाल में स्थित है आपका भारत भवन, जो कि कलाकारों के लिए एक मिलन भूमि है। ऑप्शन फर्स्ट इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है, मध्य प्रदेश के राज्यसभा सांसद एम जे अकबर निम्नलिखित मंत्रालय मंत्रालयों में से किस केंद्रीय मंत्रिपरिषद में राज्य मंत्री हैं? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा विदेशी मामले के। अगला है आपका वंदे मातरम निम्न में से किसका बोला गया नारा था? वंदे मातरम बोला गया नारा था बंकिम चंद्र चटर्जी का। अगला देखिएगा, निम्न में से किस प्रदेश का एजुत चांद पुराकारम सर्वोच्च साहित्यिक पुरस्कार है? तो देखिए एजु एजुत चांद पुराकारम सर्वोच्च साहित्यिक पुरस्कार है केरल प्रदेश का। अगला देखिए, भारत का एक राज्य किन परिस्थितियों में बाजार से उधार ले सकता है? भारत का एक राज्य उधार ले सकता है केंद्र की सहमति के साथ। अगला देखिएगा, तृतीय यानी तीसरी बौद्ध संगति अशोक ने निम्न में से कहाँ आयोजित कराई? तृतीय बौद्ध संगति का आयोजन किया था अशोक ने और ये आयोजित हुई थी पाटलिपुत्र में। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला देखिएगा, मिर्च के शोरे और शोरे के बिना सॉरी मिर्च के शोरे सोरे और बुझे चूने यानी सोडियम नाइट्रेट, पोटेशियम नाइट्रेट और कैल्शियम ऑक्साइड रासायनिक सूत्र निम्न में से क्या होगा? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन फोर्थ। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहला भारतीय एकीकृत बागवानी जिला भारत के किस राज्य में है? पहला भारतीय एकीकृत बागवानी ये है आपके भारत के गुजरात राज्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन ग्रामीण इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड की व्यवस्था करता है? तो देखिए इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड की व्यवस्था करता है इनमें से नाबार्ड, ये आपको ध्यान में रखना है, नाबार्ड करता है। अगला देखिए, डब्ल्यू पी आई सूचकांक की आवृत्ति क्या है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, डब्ल्यू पी आई सूचकांक की आवृत्ति होती है मासिक। अगला देखिएगा, किस केंद्र शासित प्रदेश में सैडल पीक राष्ट्रीय उद्यान स्थित है? तो देखिए सैडल पीक राष्ट्रीय उद्यान स्थित है अंडमान व निकोबार द्वीप समूह में। अगला देखिए, पृथ्वी को घूर्णन के दौरान एक डिग्री देशांतर को पार करने में कितना समय लगता है? तो देखिए पृथ्वी को घूर्णन के दौरान एक डिग्री देशांतर को पार करने में चार मिनट का समय लगता है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। भारतीय पंचवर्षीय योजना का आर्किटेक्ट निम्न में से किसे कहा जाता है? भारतीय पंचवर्षीय योजना का आर्किटेक्ट कहा जाता है पीसी महालनोबिस को। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट डाउन कीजिए। अगला देखिए, भारत की पहली पूर्णकालिक महिला रक्षा मंत्री कौन है? भारत की पहली पूर्णकालिक जिन्होंने अपना कार्यकाल पूर्ण किया, ये पहली रक्षा मंत्री है निर्मला सीतारमन। अगला देखिए, मुंबई किस राज्य की राजधानी है? मुंबई जो है ये महाराष्ट्र राज्य की राजधानी है। अगला देखिएगा, भारत की स्वतंत्रता के समय निम्न में से कौन हिंदू राजा कश्मीर के शासक थे? देखिए भारत की स्वतंत्रता के समय कश्मीर के राजा थे हरि सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा कारण फ्रांस की क्रांति का तात्कालिक कारण था? फ्रांस की क्रांति का तात्कालिक कारण था इसमें से एस्टेट्स जनरल की बैठक बुलाना। अगला देखिएगा, भारत के किस स्थान पर भारतीय वन अनुसंधान संस्थान स्थित है? भारतीय वन अनुसंधान संस्थान यानी एफ आर आई ये स्थित है देहरादून में। अगला देखिएगा, चारों ओर से कौन सा सागर भूमि से घिरा हुआ है? तो देखिए चारों ओर से भूमि से घिरा हुआ सागर है अराल सागर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कितने वर्ष तक एक बार पूरे कार्यकाल के लिए चुने जाने पर कोई न्यायाधीश अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में कार्य कर सकता है? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है नौ। नौ बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, निम्न में से किसने पेरिस इंडियन सोसाइटी की स्थापना की थी? पेरिस इंडियन सोसाइटी की स्थापना भीकाजी कामा ने की थी। अगला देखिएगा, किस कांग्रेस अधिवेशन को मुस्लिमों के लिए अलग मतदाता दल के लिए जाना जाता है? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है लखनऊ अधिवेशन 1916। अगला देखिएगा, उच्च भारत में शीतकालीन में बारिश का मुख्य कारण क्या था? तो देखिए उत्तर भारत में शीतकाल में बा-, बारिश का जो मुख्य कारण होता है ये होता है आपका पश्चिमी विक्षोभ, ये आपको ध्यान में रखना है। अगला देखिए, वर्ष 2019 में वर्ष 2019 मई के चुनावों में विजय के बाद कैबिनेट मिनिस्टर में गृह मंत्री किसे चुना गया? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा अमित शाह। अगला देखिएगा, निम्न में से कौन भारत के अंतिम वायसराय थे? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत के अंतिम वायसराय थे लॉर्ड माउंटबेटन। अगला देखिएगा, निम्न में से खान प्रथम बौद्ध संगति हुई थी। देखिए खान प्रथम बौद्ध संगति हुई थी राजगृह में, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, नोट डाउन कीजिएगा। अगला देखिए, निम्न में से किस देश से अक्टूबर क्रांति संबंधित है? ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे भी नोट डाउन कीजिए। तो देखिए अक्टूबर क्रांति संबंधित है रूस से।
अगला देखिएगा, किस कमेटी का संबंध विनिवेश से है? तो G V Ramakrishna committee, G V Ramakrishna committee का संबंध है विनिवेश से। अगला देखिएगा, उस समिति का नाम बताएं जिसमें कृषि संपदा और आय पर कर पर एक समिति ने उन्नीस सौ बहत्तर में एक प्रगतिशील कृषि होल्डिंग कर यानी ए एच टी की सिफारिश की थी। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा के एन राज समिति। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में उच्च न्यायालयों को रिट जारी करने की शक्ति देता है? तो ये संविधान का अनुच्छेद है आपका दो सौ छब्बीस। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वर्ष में सचिंद्र बोस द्वारा डिजाइन किया गया कलकत्ता फ्लैग फहराया गया? तो देखिए कलकत्ता फ्लैग जो है ये सचिंद्र बोस द्वारा डिजाइन किया गया था, ये फहराया गया था उन्नीस सौ छह ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से प्रथम उन अठारह सौ अड़तालीस में किस आधुनिक गणराज्य में सबको मताधिकार दे दिया गया? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है स्विट्जरलैंड। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किन असमानताओं सॉरी किन असमानता युक्त स्थानों को आइसोलिन रेखा महासागर में जोड़ती है? तो देखिए आइसोलिन रेखा महासागर में जोड़ती है लवणता युक्त स्थानों को। अगला देखिएगा, पृथ्वी की चुंबकीय विषुवत रेखा दक्षिण भारत में कहाँ से होकर गुजरती है? पृथ्वी की चुंबकीय विषुवत रेखा दक्षिण भारत में त्रिवेंद्रम से होकर गुजरती है। अगला देखिए, भारत में सर्वाधिक बोलने वाली भाषा कौन सी है? भारत में सर्वाधिक बोली जाने वाली भाषा है आपकी हिंदी भाषा। भारत के सहायक भाषा कौन सी है? तो सहायक भाषा है भारत में अंग्रेजी भाषा। अगला देखिए, भारत देश में विभिन्न भागों में कितनी अलग अलग बोलियां हैं? तो भारत के विभिन्न भागों में आठ सौ चौवालीस अलग अलग बोलियां हैं, ये आपको ध्यान में रखना है। अगला देखिएगा, कौन सा शहर भारत का औसत समुद्र ताल मापन है? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है चेन्नई शहर। अगला देखिएगा, भारतीय रुपया का प्रतीक चिन्ह कौन सा है? भारतीय रुपये का प्रतीक चिन्ह होता है रॉ, ये आपको ध्यान में रखना है, ये होता है, देख लीजिए। अगला देखिए, निम्न में से कौन मिलकर संसद का गठन करते हैं? तो संसद का गठन करते हैं राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा यानी राज्य परिषद, ये सारी चीजें ध्यान रखिएगा। अगला देखिए, भारत समुद्र तट से लगे कुल कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं? भारत के समुद्र तट से लगे कुल केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या है चार, ये आपको ध्यान में रखिएगा। पहले है आपका लक्षद्वीप, दमन व द्वीप, अंडमान निकोबार द्वीप समूह, ये सारी चीजें आपको ध्यान में रखनी है। और आपका है अगला पुडुचेरी। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भौगोलिक क्षेत्रफल की दृष्टि से निम्न में से कौन से तीन बड़े जिले हैं? तो भौगोलिक क्षेत्रफल की दृष्टि से तीन बड़े जिले हैं आपके कच्छ, कच्छ जिला है जो कि आपके गुजरात राज्य में स्थित है, लेह जिला जो कि जम्मू कश्मीर में है, और जैसलमेर।
जैसलमेर, जो कि आपके राजस्थान राज्य में है। ये सारी चीज़ें ध्यान में रखिएगा। अगला देखिए, भारतीय संविधान के अनुसार आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाओं को मान्यता दी गई है? तो देखिए, भारतीय संविधान के अनुसार आठवीं अनुसूची में बाईस भाषाओं को मान्यता दी गई है। अगला देखिएगा, निम्न में से विकल्पों, निम्न विकल्पों में से कौन सा विकल्प भारतीय नागरिकों का मौलिक कर्तव्य में सम्मिलित नहीं है? तो देखिए, छुआछूत का अंत करना विकल्प भारतीय नागरिकों का मौलिक कर्तव्य में सम्मिलित नहीं है। गाइस, वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक कीजिए। जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वे लोग जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। देखिए, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान द्वारा टेक्नीशियन वन की जो वैकेंसी निकाली गई है, जिन लोगों ने इसका फॉर्म अभी भी फिलअप नहीं किया है तो आपका लास्ट डेट है फॉर्म फिलअप करने की दस जनवरी, यानी अब आज भी आप इसका फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। आज लास्ट डेट है। आपके submission of online application start हो गए थे अट्ठारह दिसंबर दो हज़ार इक्कीस। ऑनलाइन एप्लीकेशन आपके स्टार्ट हो गए थे अठारह दिसंबर दो हज़ार इक्कीस और लास्ट डेट है दस जनवरी दो हज़ार बाईस। आपका पच्चीस जनवरी से पाँच फरवरी तक ये एग्जामिनेशन होंगे, यानी ऑनलाइन कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम होगा आपका। इसमें साइंस पूछी जाएगी। देखिए, थोड़ा सा आपको बता देती हूँ सब्जेक्ट के बारे में। साइंस से पूछे जाएंगे आपके 25 नंबर के साइंस पूछी जाएगी। जनरल नॉलेज आएगा आपका 25 मार्क्स का। इसके अलावा social science 25 marks and mathematics 25 marks. तो आपका टोटल 100 मार्क्स का क्वेश्चन पेपर होगा, जिसके लिए आपको डेढ़ घंटे का टाइम दिया जाएगा। तो जिन लोगों ने अभी भी इसका फॉर्म फिलअप नहीं किया है आज कर लीजिएगा। और आपको इसके लिए साइंस की भी तैयारी कराई जा रही है। जनरल नॉलेज की आपके क्लासेस डेली सुबह दस बजे चलते हैं, तो आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। कल से आपको साइंस की क्लास भी टाइम टू टाइम प्रोवाइड कराए जाएंगे। शाम को छः बजे साइंस की क्लास आपको रेगुलर कराई जाएगी कल से, तो आप ज्वाइन कर लीजिएगा। पच्चीस तारीख से आपके एग्ज़ाम होने वाले हैं, ये थोड़े ही दिन आपके पास बचे हैं, तो देखिए जल्दी ही इसका रिजल्ट भी आ जाएगा, तो आप इसको फिलअप कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, किस वर्ष में मताधिकार की आयु इक्कीस से घटाकर अठारह कर दी गई थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए, मताधिकार की आयु इक्कीस वर्ष से घटाकर अठारह कर दी गई थी आपके नाइनटीन एटी नाइन में। देखिए, वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा आप अपने दोस्तों के साथ, अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में। आपके लिए स्पेशल क्लासेस यहाँ पे चलाई जा रही हैं, आपको ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो शेयर करनी है। और जिन लोगों ने अभी भी, जो लोग हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं वे लोग ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा हमारे YouTube channel study with aim को।
वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक कीजिए। देखिए, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का चेयरमैन कौन हो सकता है? इनमें से राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का चेयरमैन हो सकता है भारत का सेवानिवृत्त मुख्य न्यायाधीश। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, NAFUS का पूर्ण नाम बताइए। NAFUS का पूर्ण नाम होता है national fund for unorganised sector. अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्न में से किस प्रदेश में फाल्ता विशेष आर्थिक क्षेत्र है? फाल्ता विशेष आर्थिक क्षेत्र है पश्चिम बंगाल राज्य में। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा विकल्प 1988 में राजीव गांधी द्वारा प्रस्तावित एक एक्शन प्लान से संबंधित है? तो देखिए, राजीव गांधी द्वारा प्रस्तावित एक एक्शन प्लान से संबंधित विकल्प है नाभिकीय निशस्त्रीकरण। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा महाकाव्य विश्व का सबसे बड़ा महाकाव्य है? तो विश्व का सबसे बड़ा महाकाव्य है महाभारत। अगला देखिएगा, इनमें से कौन सी एकमात्र गंगा की सहायक नदी है जो कि पहाड़ी क्षेत्र के बजाय मैदानी क्षेत्र में उत्पन्न होती है? तो देखिए, गंगा की सहायक नदी है आपकी गोमती नदी, जो कि पहाड़ी क्षेत्र के बजाय मैदानी क्षेत्र में उत्पन्न होती है। अगला देखिएगा, निम्न कार्यक्रमों में से फोर्ड फाउंडेशन की सहायता से कौन सा कार्यक्रम शुरू किया गया है? फोर्ड फाउंडेशन की सहायता से शुरू किया गया कार्यक्रम का नाम है गहन कृषि विकास कार्यक्रम यानी IADP। Next question देखिए, श्रीकांत किदम किदम्बी निम्न में से किस खेल से जुड़े हुए हैं? श्रीकांत किदम्बी जुड़े हुए हैं बैडमिंटन प्लेयर हैं ये एक। अगला देखिएगा, वर्ष 1905 ईस्वी में निम्न में से कौन भारत का वायसराय था जिस समय बंगाल का विभाजन हो रहा था? तो देखिए 1905 ईस्वी में भारत का वायसराय था लॉर्ड कर्जन, इसके समय ही बंगाल का विभाजन हो रहा था, ये आप ध्यान रखिएगा जरूर। अगला देखिएगा, अंकिता भांबरी निम्न में से किस खेल से जुड़ी हुई हैं? अंकिता भांबरी जुड़ी हुई हैं आपके टेनिस के खेल से। अगला देखिएगा, निम्न में से कौन सा देश बिकिनी डे मनाता है? तो देखिए बिकिनी डे मनाने वाला देश है आपका, बिकिनी डे मनाया जाता है आपके जापान में। ऑप्शन सेकंड इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किन लवणों के कारण ब्लू बेबी सिंड्रोम होता है? ब्लू बेबी सिंड्रोम होता है नाइट्रेट लवणों के कारण। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, थाईलैंड की खाड़ी कंबोडिया की निम्न में से किस सीमा का निर्माण करती है? तो थाईलैंड की खाड़ी कंबोडिया दक्षिणी सीमा का निर्माण करती है। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्न में से कौन लिस्टनिंग टू ग्रासहोपर्स पुस्तक के लेखक है? तो देखिए लिस्टनिंग टू ग्रासहोपर्स इस पुस्तक के लेखक हैं अरुंधति राय, ये आपको ध्यान में रखना है। अगला देखिएगा, वे कौन से व्यक्ति वे कौन से व्यक्ति था जो मुगल सम्राट अकबर द्वितीय के लिए फरियाद लेकर इंग्लैंड गया था? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है राजा राम मोहन राय। अगला देखिए, निम्न में से किस भगवान की पूजा हड़प्पा सभ्यता नहीं हड़प्पा सभ्यता में नहीं की जाती थी? तो विष्णु भगवान की पूजा नहीं की जा सकती थी हड़प्पा सभ्यता में, नहीं की जाती थी विष्णु भगवान की पूजा हड़प्पा सभ्यता में। अगला देखिए, वह गवर्नर जनरल जिसे भ्रष्टाचार के आरोप में महाभियोग द्वारा पदच्युत किया गया है, तो ये गवर्नर जनरल है आपका वॉरेन हेस्टिंग। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्यपाल की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? राज्यपाल की नियुक्ति की जाती है राष्ट्रपति के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, डिस्कवरी ऑफ इंडिया का लेखक निम्न में से कौन है? डिस्कवरी ऑफ इंडिया के लेखक हैं जवाहरलाल नेहरू। अगला देखिएगा, साइना नेहवाल का नाम निम्न में से किस खेल से जुड़ा हुआ है? साइना नेहवाल का नाम जुड़ा हुआ है इनमें से साइना नेहवाल का नाम जुड़ा हुआ है बैडमिंटन से। ऑप्शन थर्ड इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, निम्न में से कौन सी गैस वायुमंडल के ओजोन स्तर को अपघटित करती है? तो देखिए, वायुमंडल के ओजोन स्तर को अपघटित करने वाली गैस है क्लोरोफ्लोरोकार्बन। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमारे शरीर में पित्त रस यानी बाइल कहाँ पैदा होता है? तो हमारे शरीर में पित्त रस यानी बाइल जो होता है ये यकृत यानी लीवर में पैदा होता है। अगला देखिएगा, पचास रुपये के नोट पर निम्न में से किसके किसके हस्ताक्षर होते हैं? पचास रुपये के नोट में गवर्नर रिजर्व बैंक के हस्ताक्षर होते हैं। रिजर्व बैंक का जो गवर्नर होता है इसके हस्ताक्षर में से कौन से स्थान पर कुंभ मेला नहीं लगता है? तो इनमें से वाराणसी में कुंभ मेला नहीं लगता है। अगला देखिएगा, बहुचर्चित पुस्तक है आपकी कौन सी? सैटेनिक वर्सेस के लेखक निम्न में से कौन हैं? तो देखिए, बहुचर्चित पुस्तक के लेखक हैं इनमें से सलमान रुश्दी। अगला देखिए अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसे भारत का नेपोलियन माना जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत का नेपोलियन कहा जाता है, भारत का नेपोलियन माना जाता है समुद्रगुप्त को। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाल रक्त कण यानी आरबीसी हमारे शरीर के किस अंग में बनता है? आरबीसी बनते हैं बोन मैरो में यानी अस्थि मज्जा में। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 2019 मई में भारत की कौन सी राजनीतिक पार्टी ने लोकसभा चुनावों में भारी मतों से विजय हासिल की? तो ये पार्टी है बीजेपी पार्टी। अगला देखिएगा, निम्न में से किसने बिना कला की के सभ्यता नहीं कथन कहा था? तो बिना कला के सभ्यता नहीं ये कथन कहा था इनमें से मुसोलिनी ने। ये आपको ध्यान में रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला देखिएगा, निम्न में से कौन सा पर्वत जो पश्चिम में एशिया को यूरोप से अलग करता है? ये पर्वत है आपका यूराल पर्वत श्रेणी। अगला देखिएगा, किस वर्ष में टाउन शेड द्वारा लागू करों समाप्त किया गया था? देखिए टाउन शेड द्वारा लागू करों को समाप्त किया गया था 1770 ईस्वी में। अगला देखिएगा, निम्न में से लगभग कितना प्रतिशत भारत के क्षेत्रफल का भाग सुरक्षित क्षेत्रों में आता है? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है मात्र फाइव परसेंट। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कौन सा मुख्य स्रोत ओजोन परत के क्षरण में क्लोरोफ्लोरोकार्बन का होता है? तो देखिए रेफ्रिजरेटर मुख्य स्रोत होता है ओजोन परत के क्षरण में क्लोरोफ्लोरोकार्बन का। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्न में से कौन सा उपाय मुद्रास्फीति विरोधी नहीं है? मुद्रास्फीति विरोधी नहीं है ओपन मार्केट में सुरक्षाएं खरीदना। अगला देखिएगा, हर्षवर्धन के काल में किस मत के प्रचार के लिए कन्नौज सभा हुई थी? तो देखिए हर्षवर्धन के काल में हुई थी आपके कन्नौज सभा महायान के मत के प्रचार के लिए। अगला देखिएगा, निम्न में से किसने सोमनाथ मंदिर को 725 ईस्वी में अरब आक्रमणकारियों द्वारा नष्ट हो जाने के बाद दोबारा बनाया था? तो देखिए दोबारा बनाया था इनमें से नागभट्ट द्वितीय ने। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुजरात के राजा भीमदेव द्वितीय ने किस आक्रमणकारी को हराया था? गुजरात के राजा थे भीमदेव द्वितीय, जिससे हराया था मोहम्मद गोरी को। अगला देखिएगा, कौन सा रक्त वर्ग जो कि हर रक्त वर्ग वाले मनुष्य को दिया जाता है? तो ये है आपका ओ, ब्लड ग्रुप ओ। अगला देखिएगा, विटामिन बी की कमी से होने वाला रोग कौन सा है? विटामिन बी की कमी से होने वाला जो रोग है ये है आपका बेरी बेरी रोग। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भारत में निम्न में से कितने वर्ष के अंतराल के बाद जनगणना की जाती है? भारत में जनगणना की जाती है दस वर्ष के अंतराल में। अगला देखिएगा, रेफ्रिजरेटर में कौन सी गैस द्रव का प्रयोग किया जाता है? तो देखिए रेफ्रिजरेटर में अमोनिया गैस द्रव का प्रयोग किया जाता है। अगला देखिए, ब्रिटेन की प्रयोग ब्रिटेन की प्रयोग होने वाली मुद्रा का नाम क्या है? ब्रिटेन में जो मुद्रा प्रयोग होती है इसका नाम है पौंड। अगला देखिएगा, भारत का कौन सा प्रदेश जो रबर का सबसे अधिक उत्पादन करता है? तो देखिए रबर का सबसे अधिक उत्पादन करने वाला राज्य है भारत का केरल राज्य। अगला है आपका, वायुमंडल में ऑक्सीजन की मात्रा निम्न में से कितने प्रतिशत होती है? वायुमंडल में ऑक्सीजन की मात्रा होती है इक्कीस प्रतिशत। अगला है, जय जवान जय किसान नारा देने वाले कौन हैं? जय जवान जय किसान का नारा दिया था लाल बहादुर शास्त्री ने। अगला क्वेश्चन देखिए, गैस एजेंसियों द्वारा सिलेंडरों में भरकर दी जाने वाली कुकिंग गैस निम्न में से क्या होती है? तो देखिए गैस एजेंसियों द्वारा भरी जाती है कुकिंग गैस में गैस, ये गैस होती है आपकी द्रव गैस। अगला देखिएगा, रुपये की तुलना में निम्न में से किस विदेशी मुद्रा का मूल्य अधिक है? रुपये की तुलना में विदेशी मुद्रा ब्रिटिश पाउंड की जो मूल्य है ये अधिक है, ये आपको ध्यान में रखना है। अगला देखिएगा, माइक्रोसॉफ्ट किंग के नाम से किसे जाना जाता है? माइक्रोसॉफ्ट किंग के नाम से जाना जाता है बिल गेट्स को। अगला देखिएगा, निम्न में से कौन सा राज्य उत्तर प्रदेश का सीमावर्ती राज्य है? तो उत्तर प्रदेश का सीमावर्ती राज्य है आपका राजस्थान राज्य। गाइस, जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वे लोग जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको प्रोवाइड कराए जाते हैं यहाँ पे, तो आप इन क्वेश्चन को नोट डाउन जरूर कीजिएगा। आपके आगामी टेक्नीशियन वन का जो एग्ज़ाम है उसके लिए इंपॉर्टेंट है। ट्वेंटी फाइव से आपके एग्ज़ाम हो जाएंगे। अगला देखिए, श्वेतांबर और दिगंबर किस धर्म के हैं? श्वेतांबर और दिगंबर हैं जैन मत के। अगला देखिएगा, किस भाषा को उत्तर प्रदेश की दूसरी राजभाषा कहते हैं? तो उत्तर प्रदेश की दूसरी राजभाषा राज्यभाषा कहलाती है उर्दू भाषा। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब कोई राज्य राष्ट्रपति के शासन के अंतर्गत होता है तब उस राज्य का बजट निम्न में से कौन पारित करता है? तो उस समय उस राज्य का बजट संसद द्वारा पारित किया जाता है। अगला देखिए, द्रोणाचार्य पुरस्कार किस क्षेत्र के लिए दिया जाता है? द्रोणाचार्य पुरस्कार जो है ये खेल प्रशिक्षण के क्षेत्र में दिया जाता है। अगला है आपका, यदि पृथ्वी का अक्ष हुआ नहीं होता तो सूर्य के किरणों किरणें केवल किस लंबवत पर पड़ती? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है केवल भूमध्य रेखा पर सूर्य की किरणें पड़ती। अगला देखिएगा, पानीपत का तृतीय युद्ध किन दो के मध्य लड़ा गया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पानीपत का तृतीय युद्ध लड़ा गया था अहमद अब्दाली और मराठों के मध्य पानीपत का तृतीय युद्ध लड़ा गया था। पानीपत का तृतीय युद्ध किस वर्ष लड़ा गया था? कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर कीजिए, फटाफट कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोग कमेंट कीजिए। भारत का प्रधानमंत्री बनने के लिए न्यूनतम आयु क्या होनी चाहिए? देखिए, भारत का प्रधानमंत्री बनने के लिए न्यूनतम आयु 25 वर्ष होनी चाहिए। अगला है, नागार्जुन सागर परियोजना निम्न में से किस नदी पर बनी है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नागार्जुन सागर परियोजना बनी है आपकी कृष्णा नदी पर। अगला देखिए, इनमें से कौन पुस्तक लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम के लेखक हैं? देखिए, लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम के लेखक है इनमें से नेल्सन मंडेला। अगला देखिएगा, अलाई दरवाजा निम्न में से किसका प्रवेश द्वार है? अलाई दरवाजा प्रवेश द्वार है कुतुब मीनार का। अलाई दरवाजा कहाँ पर स्थित है ये आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है। अगला देखिएगा, यदि किसी जगह पर प्रातःकाल आठ बजे ज्वार आता है तो अगला उच्च ज्वार निम्न में से किस समय आएगा? तो अगला उच्च ज्वार आएगा आठ बज के पच्चीस मिनट पर शाम को। अगला देखिएगा, भारतीय बागवानी अनुसंधान संस्थान भारत के किस जगह स्थित है? भारतीय बागवानी अनुसंधान संस्थान जो है ये आपके बेंगलुरु में स्थित है। अगला देखिएगा, भारत के वित्त मंत्रालय के परिसर को और क्या कहा जाता है? भारत के वित्त मंत्रालय के परिसर को और कहा जाता है, देखिए इनमें से उत्तरी ब्लॉक, ये आपको ध्यान में रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला देखिएगा, निम्नलिखित भाषाओं में कौन सी एक भाषा जो संविधान की आठवीं अनुसूची में नहीं है? भारत की, तो देखिए संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल भाषा नहीं है इनमें से फारसी भाषा। अगला देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले मुस्लिम अध्यक्ष थे? देखिए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले मुस्लिम अध्यक्ष थे बदरुद्दीन तैयब जी। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस विटामिन का योगदान रक्त का थक्का जमाने में होता है? तो देखिए रक्त का थक्का जमाने के लिए प्रयुक्त विटामिन होता है आपका विटामिन के, उत्तरदायी विटामिन है विटामिन के। अगला है, किस वर्ष नेल्सन मंडेला ने दक्षिण अफ्रीका में पहली बार लोकतांत्रिक चुनाव जीता था? तो ये वर्ष था आपका 1994। अगला देखिए, पेशेवर शिक्षकों को यूनान में कहा गया है। पेशेवर शिक्षकों को यूनान में कहा जाता है आपका सोफिस्ट, ये आपको ध्यान में रखना है, सोफिस्ट कहा जाता है। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, गोल्फ खिलाड़ी विजय सिंह किस देश से संबंधित है? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है आपका फिजियान। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहला स्तंभ बेसल सेकंड समझौता निम्न में से कौन सा है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये समझौता है आपका न्यूनतम पूंजीगत आवश्यकताएं। अगला देखिएगा, ऋग्वेद के किस मंडल में गायत्री मंत्र हैं? ऋग्वेद के तीसरे मंडल में है आपके गायत्री मंत्र। अगला देखिएगा, निम्न में से कौन सा धर्म की सर्वाधिक जनसंख्या वाला धर्म है? तो ये धर्म है ईसाई धर्म, जिसमें सर्वाधिक जनसंख्या है। अगला देखिएगा, किस वर्ष में पहली बार राष्ट्रीय कांग्रेस विपक्ष में बैठी थी? तो देखिए पहली बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस विपक्ष में बैठी थी 1977 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाथी महोत्सव प्रत्येक वर्ष किस जगह पर मनाया जाता है? हाथी महोत्सव मनाया जाता है प्रत्येक वर्ष जयपुर में। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट डाउन कीजिएगा। अगला देखिए, जर्मनी के किस देश पर आक्रमण करने से द्वितीय विश्व युद्ध का आरंभ हुआ था? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका पोलैंड। अगला देखिएगा, निम्न में से कौन सी मृदा पौधे के विकास के लिए सर्वोत्तम होती है? तो पौधे के विकास के लिए सर्वोत्तम मृदा है आपकी दोमट मृदा, यानी दोमट मिट्टी। अगला देखिएगा, निम्नलिखित में से किस देश में प्राचीन मनुष्य से संबंधित पिल्टडाउन मन पाया गया था? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपके इंग्लैंड देश में। अगला देखिए, निम्न में से किस वस्तु का भारत सबसे बड़ा उत्पादक, उपभोक्ता और आयातक है? तो ये वस्तु है आपकी दाल, जिसका भारत सबसे बड़ा उत्पादक, उपभोक्ता और आयातक है। अगला देखिएगा, निम्न में से किसने इनकलाब जिंदाबाद का नारा हसरत मोहानी ने दिया था? अगला देखिएगा, हैदर अली ने आधुनिक शास्त्रागार की स्थापना किस स्थान पर की थी? हैदर अली ने आधुनिक शास्त्रागार की स्थापना की थी हिंडी गुल में। अगला देखिएगा, कोटक समिति निम्न में से किससे संबंधित है? कोटक समिति संबंधित है कॉरपोरेट नियंत्रण से। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्न में से कौन सा सही नाम जो सही नाम है जो ऋग्वैदिक काल में राजा का दूसरा नाम था? तो ये नाम था गोपति। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक कीजिए। जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वे लोग ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है आपको अपने दोस्तों के साथ, अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में। आपको कमेंट सेक्शन में जो भी क्वेश्चन पूछे गए हैं उनका आंसर देना है और साथ ही साथ आपको आज की ये वीडियो कैसी लग रही है ये भी आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है। तो देखिए अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन का अध्यक्ष निम्न में से कौन था? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन का अध्यक्ष था पंडित जवाहरलाल नेहरू। अगला है, किताब अल हिंद की रचना करने वाले कौन थे? तो देखिए अल हिंद, किताब अल हिंद की रचना करने वाले व्यक्ति थे अल बरूनी। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, समष्टि अर्थशास्त्र के संबंध में फिलिप्स वक्र किसकी दरों के बीच एक रिश्ता है? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा बेरोजगारी और मुद्रा स्फीति। अगला देखिएगा, किस मुगल ने मुस्लिम लीग की एक शाखा लंदन में स्थापित की थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये मुगल था आपका आमिर अली, जिसने मुस्लिम लीग की एक शाखा को लंदन में भी स्थापित किया था। अगला देखिएगा, वर्तमान में कौन सा भारत का सबसे बड़ा मंदिर है? वर्तमान में भारत का सबसे बड़ा मंदिर है रंगनाथ स्वामी मंदिर। ये कहाँ पर स्थित है आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है। तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग कमेंट जरूर कीजिएगा, आपको कमेंट करके बताना है कि आज की ये वीडियो कैसी लग रही है और अपने आंसर्स जो हैं ये कमेंट में आपने कमेंट करके बताना है। तो अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के खिलाफ मुख्य विपक्षी उम्मीदवार का नाम क्या है? तो इनका नाम है के टी शाह। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन लोकसभा के पहले अध्यक्ष थे? लोकसभा के पहले अध्यक्ष थे जी वी मावलंकर। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से किस क्षेत्र में बेहतर कार्य के लिए पुलित्जर पुरस्कार दिया जाता है? पुलित्जर पुरस्कार दिया जाता है आपके पत्रकारिता के क्षेत्र में बेहतर कार्य प्रदर्शन के लिए। अगला देखिए, 27 सितंबर को विश्व भर में कौन सा दिवस मनाया जाता है? 27 सितंबर को विश्व में मनाया जाता है विश्व पर्यटन दिवस। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट डाउन कीजिएगा। अगला देखिए, भारत के जम्मू कश्मीर में मुख्यमंत्री की कार्य अवधि कितने वर्ष है? भारत के जम्मू कश्मीर में मुख्यमंत्री की जो कार्य अवधि होती है ये छः वर्षों का होता है। अगला देखिएगा, विश्व का कौन सा महाद्वीप श्वेत महाद्वीप कहलाता है? विश्व का श्वेत महाद्वीप कहलाता है आपका अंटार्कटिका महाद्वीप। अगला देखिएगा, फ्रांस के रहने वाले प्रसिद्ध यूरोपीय यात्री फ्रांसवा बर्नियर किस पेशे से संबंधित थीं? तो देखिए आपके फ्रांसवा बर्नियर जो हैं ये संबंधित थी चिकित्सा के क्षेत्र से, चिकित्सक थी एक। अगला देखिएगा, माउंट आबू में दिलवाड़ा मंदिर किस धर्म का मंदिर है? माउंट आबू में स्थित है आपका दिलवाड़ा मंदिर जो कि जैन धर्म से संबंधित है, जैन मंदिर है ये एक। अगला देखिए, भारत के राजधानी दिल्ली में स्थित कुतुब मीनार का पूर्ण निर्माण करने का श्रेय किसे दिया जाता है? तो देखिए भारत की राजधानी में स्थित कुतुब मीनार का पूर्ण निर्माण करने का श्रेय इल्तुतमिश को दिया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत में सबसे अधिक अवधि तक सेवा करने वाले मुख्यमंत्री हैं। भारत में अधिक अवधि तक सेवा करने वाले मुख्यमंत्री। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, भारत में किस काल में दशमलव प्रणाली का आविष्कार हुआ था? भारत में दशमलव प्रणाली का आविष्कार हुआ था गुप्त काल में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, वर्ष 1969 में भारतीय नौसेना की स्थापना किस शहर में हुई थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारतीय नौसेना की स्थापना हुई थी 1969 में कोचीन शहर में। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस खेल से अर्थ आई शब्द संबंधित है? अर्थ आई संबंधित है आपके क्रिकेट के खेल से। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की पहली I S O nine zero zero one का सम्मान पाने वाली रेलगाड़ी कौन सी है? तो देखिए भारत की पहली I S O 9001 का सम्मान पाने वाली रेलगाड़ी है आपकी भोपाल एक्सप्रेस, ये आपको ध्यान में रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला देखिएगा, निम्न में से किस ग्रह का उपग्रह फोब्स है? तो देखिए मंगल ग्रह का उपग्रह है फोब्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के दक्षिणतम बिंदु का बड़ा निकोबार द्वीप समूह कौन सा स्थित है? अगला क्वेश्चन देखिए, इसका राइट आंसर है आपका इंदिरा पॉइंट। अगला है आपका, निम्न में से कौन ऋग्वैदिक काल में ब्राह्मणों के प्रमुख देवता थे? ऋग्वैदिक काल में ब्राह्मणों के प्रमुख देवता थे सोम देवता। अगला देखिएगा, भारत के किस राज्य में उरी जल विद्युत परियोजना?
योजना भारत के जम्मू और कश्मीर में स्थित है। अगला देखिए, निम्न में से कौन सा मुगल शासक मयूर सिंहासन पर बैठने वाला अंतिम शासक था? तो ये अंतिम शासक था आपका Mohammad Shah. Most important question है, नोट डाउन कीजिए। अगला देखिए, भारत के किस राज्य में हीरा पाया जाता है? भारत के मध्य प्रदेश राज्य में पाया जाता है हीरा। अगला देखिए, पर्यावरण संरक्षण से जुड़े एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन का नाम क्या है? पर्यावरण संरक्षण से जुड़े एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन का नाम है ग्रीन पीस। अगला देखिएगा, अग्नि वी क्या है? अग्नि वी जो है ये एक सतह से सतह पर मार करने वाली स्वदेशी मिसाइल है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट डाउन कीजिए। अगला देखिएगा, ताज एक्सप्रेस वे निम्न में से किन शहरों को जोड़ता है? ताज एक्सप्रेस वे जोड़ता है आगरा, ग्रेटर नोएडा शहरों को। अगला देखिए, भारतीय खिलाड़ी गगन नारंग निम्न में से किस खेल से संबंधित है? गगन नारंग का संबंध है निशानेबाजी से। अगला देखिएगा, लायन सफारी उत्तर प्रदेश में कहाँ स्थित है? लायन सफारी स्थित है आपके इटावा में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, फैलिन क्या है? देखिए इसमें से फैलिन है आपका अक्टूबर 2013 में बंगाल के खाड़ी में उठा चक्रवाती तूफान। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट डाउन कर लीजिए। अगला देखिएगा, रुपए किस देश की मुद्रा का चिन्ह है? तो रुपए जो है ये आपके भारतीय देश की मुद्रा का चिन्ह है, आप सभी को पता होगा। अगला देखिएगा, एड्स का पूर्ण नाम क्या होता है? एड्स का पूर्ण नाम होता है एक्वायर्ड इम्यूनोडेफिशिएंसी सिंड्रोम। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर नहीं रहे? तो भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर नहीं रहे नवजोत सिंह सिद्धू। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, एंजेला मर्केल कौन है? एंजेला मर्केल है जर्मनी की चांसलर, ये आपको ध्यान में रखना है। अगला देखिएगा, निम्न में से किस कार्यों हेतु शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार प्रदान किया जाता है? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपके विज्ञान की विभिन्न शाखाओं में उल्लेखनीय योगदान हेतु। ओके गाइस, आज की वीडियो में इतना ही। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको आज की ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड हमारे YouTube channel study with aim को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर कीजिए। कल की क्लास में आगे कंटिन्यू रखेंगे, तो आप सभी लोग सुबह दिन में तैयार रहे। सुबह तो नहीं आ पाएगी इसकी क्लास, सुबह दस बजे दूसरी क्लास आती है। हो सके तो हम ग्यारह, अराउंड ग्यारह से बारह बजे के बीच में हम डाल देंगे ये वीडियो, तो आप इसे ज्वाइन कर लीजिएगा। शाम को, कल शाम को आपकी आएगी साइंस की क्लास, ज्वाइन कर लीजिए। मिलते हैं एक नई इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।